गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत करता हूं current GK with revision. Myself Rakesh Kumar. आज है फर्स्ट नवंबर। सबसे पहले बात करते हैं लास्ट वीडियोस के रिवीजन की। सो, अभी हाल ही में सार्वजनिक मामलों के इंडेक्स 2020 जारी किया गया, उसके अंदर केरला राज्य फर्स्ट पोजीशन पे रहा है। फिर बात करते हैं तेलंगाना राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा भूमि और संपत्ति के पंजीकरण के लिए धरनी पोर्टल शुरू किया गया। चंद्रमा के प्रकाश की सतह पर पानी खोजने के लिए पानी को नासा के द्वारा खोजा गया है। sardar patel जूलॉजिकल पार्क और आरोग्य वन का उद्घाटन नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। Indian international film festival Boston 2020 का life time achievement award Om Puri को दिया गया और उनके बिहाफ पे ये पुरस्कार जो है उनकी मिसेज नंदिता पुरी के द्वारा रिसीव किया गया। फिर बात करते हैं इंडियन Railway के द्वारा मेरी सहेली पहल स्टार्ट की गई है। Secure application for the internet जिसका शॉर्ट फॉर्म SAI है, ये भारतीय जो सेना है उसके द्वारा लॉन्च किया गया है। चंद्रशेखर दामले जिनको कर्नाटका यक्षगान अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो फोर्थ एडिशन है एनर्जी फॉर्म का, उसका उद्घाटन किया गया। फिर बात करते हैं उड़ीसा राज्य के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी के द्वारा सुमंगल और विद्यार्थी छात्रवृत्ति पोर्टल वेब पोर्टल स्टार्ट किया गया। अंजर मुस्तान अली जो कि बांग्लादेश के रहने वाले हैं, इनको यूनाइटेड अगेंस्ट कोरोना आर्ट के लिए एक्सप्रेस के लिए के लिए वैश्विक पेंटिंग प्रतियोगिता इन्होंने जीती है। फिर बात करते हैं डॉक्टर सतीश मिश्रा को डॉक्टर तुलसीदास चुग पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। यशवर्धन कुमार सिन्हा जो कि देश के अगले मुख्य सूचना आयुक्त होंगे, जो कि इलेवेंथ नंबर के होंगे। फिर बात करते हैं न्यू दिल्ली के जो चीफ मिनिस्टर है अरविंद केजरीवाल, उनके द्वारा ग्रीन दिल्ली ऐप स्टार्ट किया गया है। ट्वेंटी नाइन्थ अक्टूबर को इंटरनेशनल इंटरनेट दिवस मनाया गया था। फिर बात करते हैं केशुभाई पटेल जो कि गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, उनकी हाल ही में मृत्यु हुई। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। शशिधर जगदीशन जी को HDFC bank के MD and CEO के रूप में अभी हाल ही में चुना गया है। केरला स्टेट देश का ऐसा पहला राज्य बना है जो कि वेजिटेबल्स के लिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस को निर्धारित करेगा। फिर बात करते हैं बोलिविया के नए राष्ट्रपति के रूप में लुइस एर्के को चुना गया है। फिर बात करते हैं जो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट और नाइन इंटरनेशनल कस्टमर स्पेसक्राफ्ट है, उनको इसरो के द्वारा श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश से लॉन्च किया जाएगा। Parampara series 2020 national festival of music and dance Venkaiah Naidu ji के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है या इसका उद्घाटन किया गया है। फिर बात करते हैं ग्लोबल हिमालयन एक्सपीडिशन एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको 2020 संयुक्त राष्ट्र वैश्विक जलवायु कार्रवाई पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। 28 अक्टूबर को इंटरनेशनल एनिमेशन डे मनाया गया और रोहित शर्मा को भी हाल ही में डॉक्टर ट्रस्ट का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। डॉक्टर ट्रस्ट बेसिकली हेल्थ से रिलेटेड एक ब्रांड है। फिर बात करते हैं आज के वीडियोस के फर्स्ट क्वेश्चन की।
जो अहमदाबाद और केवड़िया के बीच सी प्लेन सर्विस स्टार्ट की गई है या इसका जो उद्घाटन किया गया है वो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। फिर बाकी के जो ऑप्शन हैं उनकी बात करते हैं, जैसे विजय रूपानी जी हैं जो कि गुजरात के मुख्यमंत्री हैं, अमित शाह हमारे देश के गृह मंत्री है जो कि गुजरात के गांधीनगर जो कॉन्स्टिट्यूंसी है वहाँ से सिलेक्टेड किए गए हैं, आचार्य देवव्रत गुजरात जो राज्य है उसके गवर्नर है। फिर अपने बात करते हैं सी प्लेन सर्विस की। बेसिकली जो भी अपना जो वाटर होता है, वाटर के ऊपर जब आपका प्लेन जो होता है लैंड करता है तो उसको सर्विस को अपने क्या कहते हैं, सी प्लेन सर्विस का नाम दिया जाता है। गुजरात के अंदर ये जो सी प्लेन सर्विस स्टार्ट की गई है ये इंडिया की पहली सी प्लेन सर्विस है। इसकी जो डिस्टेंस है वो लगभग टू हंड्रेड या 200 किलोमीटर के आसपास है। और ये जो सर्विस स्टार्ट की गई है जो statue of unity है, सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो स्टैचू बना हुआ है केवड़ी, गुजरात के केवड़िया के अंदर, वहाँ से जो अहमदाबाद के अंदर साबरमती रिवर है वहाँ तक लगभग इस सर्विस को स्टार्ट किया गया है और इसका जो टाइमिंग रखा गया है अराउंड फोर्टी मिनट्स का टाइम इसके अंदर लगता है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अभी हाल ही में रोशनी अधिनियम एक एक्ट है जो कि किस राज्य से रिलेटेड है। सो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा जम्मू एंड जो कश्मीर राज्य है उससे रिलेटेड है। बेसिकली इस अधिनियम के तहत क्या होता है कि जो भी हमारी Roshini Act सरकारी ज़मीन पर कब्जा करने वाले जो व्यक्ति हैं उनको मालिकाना हक देने के लिए बनाया गया था। इसके बदले में उनसे एक रकम ली जाती थी जो कि सरकार तय करती थी। ये जो अधिनियम है या फिर जो कानून है बेसिकली 2001 के अंदर जो फारूक अब्दुल्ला वहाँ के मुख्यमंत्री थे उस समय जो सरकार थी उसके द्वारा लाया गया था। और इसके तहत पर्टिकुलर जो भी ज़मीन थी 20 लाख कैनाल जो कि सरकारी ज़मीन है, कैनाल यहाँ पर जो एक यूनिट है लैंड को मेजर करने के लिए, ये सरकारी ज़मीन थी, इनको अवैध कब्जेदारों के हाथों में सौंपा गया था और उसकी एवज में सरकार वहाँ से लगभग पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए या ट्वेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ रुपए की इनकम करती थी। सो ये थे इस क्वेश्चन के बारे में फैक्ट। फिर बात करते हैं अपने तेलंगाना के बाकी के जो ऑप्शन हैं उनके, जैसे तेलंगाना की बात करते हैं तो तेलंगाना सरकार के द्वारा अभी धरनी पोर्टल स्टार्ट किया गया है। ओडिशा की बात करते हैं तो ओडिशा सरकार के जो मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक, उनके द्वारा मो विद्युत पोर्टल स्टार्ट किया गया था। केरला की बात करते हैं, जो भी पब्लिक इंडेक्स आया था उसके अंदर ये फर्स्ट पोजीशन पे रहा था और जो वेजिटेबल्स हैं उनको एमएसपी को डिसाइड करने वाला देश का पहला राज्य ये बना है। फिर अपनों ने यहाँ पर बात किया जम्मू एंड कश्मीर की। सो नेक्स्ट अपने बात करते हैं जम्मू एंड कश्मीर राज्य स्टेट के बारे में। यहाँ पर आपको इंडिया का मैप शो है और ये वाला पोर्शन जो आपको दिखाया गया है ये जम्मू एंड कश्मीर का शो किया गया है। सो जम्मू कश्मीर जो यूनियन टेरिटरी है इसकी बाउंड्री जो अपने पंजाब स्टेट है और हिमाचल स्टेट है उसके साथ टच होती है। इसके साथ जो लद्दाख यूनियन टेरिटरी है उसके साथ भी इसकी बाउंड्री टच होती है और एक इसकी जो इंटरनेशनल बाउंड्री है पाकिस्तान के साथ में टच होती है। फिर अपने बात करते हैं यहाँ पर जम्मू कश्मीर स्टेट्स के बारे में। सो यहाँ पर जो गवर्नर हैं जम्मू के वो मनोज सिन्हा जी हैं। इस स्टेट का जो फॉर्मेशन हुआ था वो 1954 से 2019 तक रहा था। उसके बाद 31 अक्टूबर 2019 को ये एक यूनियन टेरिटरी बन गया था। यहाँ पर एक आर्टिकल लगा हुआ था 370 जिसको फिफ्थ अगस्त 2019 को रिमूव कर दिया गया और इस के रिमूव होते ही जो जम्मू एंड कश्मीर है इसको एक स्पेशल राज्य का दर्जा मिला हुआ था जो कि वहाँ से रिमूव हो गया। फिर बात करते हैं यहाँ के national park, Dachigam national park और सलीम अली नेशनल पार्क यहाँ पर प्रेजेंट है। सलीम अली बर्ड की बात करते हैं तो वो अपने गोवा के अंदर प्रेजेंट है। यहाँ पर जो लेक है वो प्रेजेंट है, जैसे कि डल लेक प्रेजेंट है, गढ़सागर और वुलर लेक यहाँ पर प्रेजेंट है। फिर अपने बात करते हैं जो जम्मू है उसको सिटी ऑफ टेम्पल्स कहा जाता है और जो कश्मीर है उसको स्विट्जरलैंड ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। नेक्स्ट अपने बात करते हैं current news of Jammu and Kashmir के बारे में। अभी हाल ही में कश्मीर की जो केसर है उसको जीआई टैग का सर्टिफिकेशन मिला है। भारत का पहला जो केबल स्टे ब्रिज है अंजी खाद वो भी यहीं पर प्रेजेंट है। यहाँ के जो पंचायत के मेंबर्स हैं उनको 25 लाख रुपए का बीमा प्रोवाइड करवाया गया है, क्योंकि यहाँ के जो टेररिस्ट होते हैं वो इन लोगों को टारगेट कर रहे हैं जिससे इनकी मृत्यु हो जाती है। उसी के एवज को देखते हुए ये बीमा कराया गया है। फिर बात करते हैं श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग है, 9.2 किलोमीटर की उसकी लेंथ है, वो भी यहीं पर प्रेजेंट है। खीर भवानी मेला यहाँ का काफ़ी फेमस है। अभी हाल ही में यहाँ पर जो अरुण जेटली स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है उसको बनाने बनाए जाने के लिए स्टोन फाउंडेशन रखा गया है और यहाँ के जो जितने भी निवासी हैं उन सबका मुफ्त बीमा योजना स्टार्ट किया गया है। पहली महिला मुख्य न्यायाधीश न्यायाधीश जो बनी है वो गीता मित्तल बनी है और भारतीय संविधान के तहत शपथ लेने वाले जो मुख्य न्याय जो न्यायाधीश है जम्मू एंड कश्मीर के वो रजनीश ओसवाल जी बने हैं। फिर अपने बात करते हैं, यदि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप इसे लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। पास में जो बेल आइकन है उसको आपको प्रेस करना कंपलसरी है, क्योंकि जैसे ही आप इसको प्रेस करेंगे तो मेरे द्वारा दी गई हर इन्फॉर्मेशन का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। अभी हाल ही में किस देश के द्वारा स्वाधीनता पुरस्कार 2020 प्रदान किए गए हैं? सो इसका राइट आंसर होगा बांग्लादेश कंट्री के द्वारा ये प्रोवाइड करवाए गए हैं। इस अवार्ड के तहत बेसिकली एक गोल्ड मेडल दिया जाता है और एक सर्टिफिकेट और लगभग जो बांग्लादेशी करेंसी या टका वो फाइव लाख रुपीज़ प्रोवाइड करवाई जाती हैं। फिर बाकी के जो ऑप्शन हैं उनकी बात करते हैं, जैसे श्रीलंका की बात करें तो श्रीलंका के साथ इंडिया ने अभी S L I N X नाम से एक नेवी का अभ्यास किया था। म्यांमार की यदि बात करते हैं तो म्यांमार कंट्री को इंडिया के द्वारा एक I N S Sindhu Veer नाम से एक सबमरीन प्रोवाइड करवाई गई थी। सो अपनों ने यहाँ पर बात की है बांग्लादेश के बारे में। सो आप बात करते हैं बांग्लादेश के बारे में। सो ये वाला जो पोर्शन आप दिखाया गया है बांग्लादेश कंट्री का शो किया गया है और बांग्लादेश के साथ इंडिया के डिफरेंट फाइव स्टेट्स की बाउंड्री टच होती है, जैसे कि वेस्ट बंगाल हुआ, असम हुआ, मेघालय हुआ, त्रिपुरा हुआ और मिजोरम हुआ। इन के स्टेट्स की बाउंड्री इसके साथ टच होती है। और दूसरी साइड यदि अपने बात करते हैं इंटरनेशनल बाउंड्री की, सो बांग्लादेश के साथ इंडिया की बाउंड्री के टच होने के साथ साथ जो म्यांमार कंट्री है उसकी बाउंड्री भी टच होती है और एक साइड इसके पास।
साथ जो वाटर वे ऑफ बंगाल की बाउंड्रीज के साथ टच होती है। फिर अपने बात करते हैं क्या जो बांग्लादेश है उसकी कैपिटल ढाका है, यहाँ की करेंसी बांग्लादेशी टका है, यहाँ के प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना, प्रेसिडेंट जो अब्दुल हमीद है। और अभी हाल ही में 2020 के अंदर जो अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप हुआ था उसके अंदर बांग्लादेश ने इंडिया को हराकर जीता था। बिम्स्टेक का जो हेडक्वार्टर है वो ढाका के अंदर प्रेजेंट है। अभी ई पासपोर्ट बांग्लादेश के द्वारा स्टार्ट किया गया है। इंडिया ने लगभग 10 डीजल लोकोमोटिव जो है बांग्लादेश को प्रोवाइड करवाई गई। बांग्लादेश के अंदर अभी एक स्कीम स्टार्ट की गई है, no mask no services start की गई है। और अंजार मुस्तिन नाम अली जो कि एक सिक्स ईयर ओल्ड बॉय है उनको ग्लोबल पेंटिंग कंपटीशन का विनर घोषित किया गया है। सो ये कुछ फैक्ट्स थे बांग्लादेश के बारे में। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अभी हाल ही में प्रतिष्ठित रेमिनन विशिष्ट पुरस्कार अवार्ड से किसे सम्मानित किया जाएगा, ये अभी इनके नामों की घोषणा की गई है। सो ये जो पुरस्कार है विशिष्ट पुरस्कार, ये नाबार्ड के जो अध्यक्ष है जी आर चिंतालाल जी उनको प्रोवाइड करवाया जाएगा। फिर बात करते हैं बाकी के जो ऑप्शन है उनकी, जैसे ये तो विशिष्ट विशिष्ट पुरस्कार है। फिर बात करते हैं सुमा कनकाला, इनको सुधाकर वेमुरी और बंदला मुदई श्रीनिवासन, इनको विशेष पुरस्कारों से सम्मानित किया जाएगा। इसके साथ साथ ये जो रेमेनिनी अवार्ड है बेसिकली फोर कैटेगरी फोर पर्सन्स को प्रोवाइड करवाया जाता है, लेकिन इस बार एक विशेष पुरस्कार स्पेशल जूरी अवार्ड प्रोवाइड किया जाता है जिसका नाम प्रत्येक पुरस्कार में रखा गया है। ये जो सोनू सूद हैं बॉलीवुड एक्टर, उनको प्रोवाइड करवाया जाएगा। कोविड नाइन्टीन के दौरान इन्होंने बहुत ही अच्छे काम किए थे, इसी वजह से उनको ये पुरस्कार प्रोवाइड करवाया जा रहा है। ये जो पुरस्कार है नाइनटीन नाइन्टी से स्टार्ट हुआ है और प्रत्येक साल ट्वेल्व अक्टूबर को यह पुरस्कार प्रोवाइड करवाया जाता है। इस बार कोविड नाइन्टीन को देखते हुए ये पुरस्कार दिसंबर लास्ट या फिर जनवरी के स्टार्टिंग में प्रोवाइड करवाया जाएगा। जो भी आपकी कोविड नाइन्टीन की वजह से जो सिचुएशन होगी उसी को देखते हुए फिर आगे ये पुरस्कार प्रोवाइड करवाए जाएंगे। ये जो पुरस्कार है बेसिकली रेमिनेनी जो फाउंडेशन है उसके द्वारा प्रोवाइड करवाए जाते हैं और अभी इसके जो चेयरमैन है धर्म चक्कर रेमिनी है और इसके जो गवर्नर है वो नागाभूषणम जी है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। विश्व की पहली साइंटून पुस्तक का जिसका शीर्षक बाय बाय कोरोना रखा गया है कि लेखक कौन है? सो इसका जो राइट आंसर है वो होगा डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव जी इसके लेखक है। बेसिकली ये जो साइंटून पुस्तक होती है या फिर बुक है इसके अंदर कार्टून्स के फॉर्म में इंफॉर्मेशन दी गई है। फिर अपने बात करते हैं बाकी के जो ऑप्शन है उनके, जैसे कि शशि थरूर जी की बात करते हैं तो इनके द्वारा द बैटल ऑफ बिलोंगिंग नाम से पुस्तक लिखी गई है। एन के सिंह की बात करते हैं तो ये हमारे देश के फिफ्टींथ नंबर के फाइनेंस कमीशन है और इनके द्वारा portraits of power half a century of being at ring side नाम से पुस्तक लिखी गई है। फिर सुमन दुबे की बात करते हैं तो इनके द्वारा the fixer winning has a price how much will you pay नाम से एक पुस्तक लिखी गई है। अब बात करते हैं ये जो पुस्तक है बेसिकली जो आनंदीबेन पटेल है जो कि यूपी की गवर्नर है, उनके द्वारा ये पुस्तक रिलीज़ की गई है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। अभी हाल ही में राष्ट्रीय एकता दिवस या फिर नेशनल यूनिटी डे मनाया गया, वो कब मनाया गया? सो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को ये डे बनाया गया है। फिर अपने बात करते हैं, ये जो डे बनाया जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो बर्थ एनिवर्सरी है उसकी याद में मनाया जाता है और इस बार ये वन फोर्टी फिफ्थ नंबर की एनिवर्सरी है। ये जो डे है थर्टी फर्स्ट जो अक्टूबर है सिंस टू थाउजेंड फोर्टीन से मनाया जा रहा है। इसके साथ साथ यूनाइटेड नेशन के द्वारा थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को वर्ल्ड सिटीज़ डे भी मनाया गया है, जिसकी थीम रखी गई थी valuing over communities and cities रखी गई है। फिर बाकी के जो ऑप्शन हैं उनकी बात करते हैं, जैसे कि ट्वेंटी एट्थ अक्टूबर की अपने बात करते हैं तो इस दिन इंटरनेशनल एनिमेशन डे मनाया जाता है। ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर की बात करते हैं तो यूनाइटेड नेशन डे इस दिन मनाया जाता है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। अभी हाल ही में दिल्ली पुस्तक मेला 2020 किस संस्था के द्वारा आभासी आयोजित किया जा रहा है? सो वर्चुअली इसका आयोजन अभी किया जा रहा है। सो जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी प्रगति ई और फेडरेशन ऑफ इंडियन पब्लिशर्स है, इन दोनों के द्वारा ये जो मेला है या फेयर का आयोजन किया जा रहा है। इस मेले के दौरान पर्टिकुलर थ्री स्टॉल्स भी लगाई जा रही है बुक्स की और ये इस बार का ट्वेंटी सिक्स नंबर का एडिशन है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। भारत का पहला अकाउंट एग्रीगेटर फ्रेमवर्क बैंक कौन सा बना है? सो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा इंडस इंड बैंक जो है वो इस बना है। ये अकाउंट एग्रीगेटर जो फ्रेमवर्क है, बेसिकली एग्रीगेटर की यदि अपने बात करते हैं तो ये एक टाइप का प्रोग्राम होता है जिसके तहत एक पर्सन से रिलेटेड जो भी पूरी इंफॉर्मेशन होती है वो पर्टिकुलर एक टाइम में आप डिस्प्ले कर सकते हैं। ये इस के अंदर पर्टिकुलर बताया जा रहा है, अकाउंट एग्रीगेटर फ्रेमवर्क के अंदर बताया जा रहा है। फिर बाकी के जो ऑप्शन हैं उनकी बात करते हैं, जैसे H D F C bank की बात करते हैं तो H D F C bank के अभी M D and C E O बने हैं Shashidharan ji. S B I bank के जो चेयरमैन है वो दिनेश जी बने हैं। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के जो chair M D and C E O है राज राज किरण जी, उनको भी इंडियन बैंक ऑफ एसोसिएशन के अध्यक्ष बनाया गया है। फिर अपनों ने यहाँ पर बात की है इंडस इंड बैंक की। सो इंडस इंड बैंक की बात करते हैं, इसका जो फाउंडेशन हुआ नाइनटीन नाइन्टी फोर को हुआ था और उसके जो फाउंडर है एस पी हिंदुजा जी हैं। फिर इसका जो हेडक्वार्टर की बात करते हैं तो पुणे महाराष्ट्र के अंदर प्रेजेंट है। प्रेजेंट टाइम में इसके M D and C E O जो है सुमंत कथपालिया जी हैं। सो ये था आज का वीडियो। यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप इसे लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। जो भी पर्सन इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए current GKwithrevision, पास में जो बेल आइकन दिया इसको भी आप प्रेस कीजिए। At the last, thanks for watching, thank you, thank you so much.